अगर बच्चे फूट्स खाने से कत राते हूं तो हर मा का सलीचन होता है फूट्स को फूट जूस में बना देना और आज हम भी कुछ ऐसा ही करने वाले हैं लेकिन फर्क इतना है कि हम उस fruit juice में एक नहीं, दो नहीं, बलके तीन-तीन fruits के गुनों को मिलाएंगे और उसे देंगे एक अनोखा twist. तो चलिए बनाते हैं ट्रिपल फ्लेर. इस juice में हम यूज करने वाले हैं पाइनापल्स, कीवीज और स्ट्रॉबरीज. ये तीनों ही अनोखे, बहुत ही अच्छे और बहुत ही लाबदाइक fruits होते हैं, वैसे तो सभी fruits अच्छे होते हैं, लेकिन कभी-कभी different-different fruits को यूज करने में ज्यादा मजा आता है. यूजुली बच्चे पाइनापल या फिर कीवी ऐसे ही खाना पसंद नहीं करते हैं, तो इन्हें यूज करते हैं हम इस मज़दार juice में. चलिए स्टार्ट करते हैं. सबसे पहले हम काट लेंगे थोड़े से पाइनापल्स, उन्हें आप रफली चॉप कर लीजे, क्यूंकि हमें इसे मिक्सर में डालना है. ये कट गए हमारे पाइनापल, पाइनापल is full of vitamin C, और अब इसे हम निकाल लेते हैं, एक बोल में. के, ये कट गए पाइनापल्स, नाओ लेट्स चॉप सम् कीवी, काट लीजे, और फिर चूरी की ही हेल्प से आप इसे पील कर लीजे, ये दिखने में इसका जो सर्फेस होता है, वो बड़ा रफ होता है, बट जब आप पील करना स्टार्ट करेंगे, तो रेलाइस करेंगे कि इस रेली स्मूद और सॉफ्ट, और वेरी इजी तो पील, कीवी इंडिया में नहीं उखते हैं, ये इंपोर्ट होते हैं, पर बड़ी आसानी से आजकल मार्केट में अवेलिबल होते हैं, और इसे भी अब चॉप कर लेते हैं, देखिए इसके अंदर जो बीज हैं, ये बहुत ही हल्दी होते हैं, बहुत अच्छे होते हैं हमारे लिए और ये बीच कभी निकाले नहीं जाते, बहुत ही जूसी फूट होता है, ये कट गया हमारे कीवी, अब इन्हे भी आप एक दूसरे बोल में निकाल के रख लीजे, अगर कीवी आपको ना मिले तो आप कीव के बदले में ग्रीन ग्रेप्स भी इस्तेमाल कर सकते हैं, अब काट लेते हैं, सब का फेवरिट एंड स्पेशली मेरा स्ट्रॉबरी, स्ट्रॉबरी के जो लीव्स हैं वो आप निकाल दीजे, अब हम छॉप कर लेंगे, ये कट गय हमारे स्ट्रॉबरी, अब कटिंग तो ह हो गया है, अब स्टार्ट करते हैं, ग्राइंडिंग, सब से पहले हम लेंगे पाइनापल और उन्हें एक ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेंगे, अब दैसे तो ये रेसिपी काफी आसान है, लेकिन इसमें एक चीज ट्रिकी है, हम जो तीन फूट्स को ग्राइं करने वा ग्राइं लेकिने हम डालेंगे फोड़ा सा थिये खणष्ट आइस, ओणये रड्न कर देंगे, जो ज़िसे समय योण य हम डालेक ट्रॉइझज ट रीकिन लेकिन ट्रॉच्छ आइस, अर डाल देए रिज़े हैं, पाइनपल करनेगे, बस। तू जादा नही मेराना यह अच्छे से mix हो गया है, grind हो गया है, इसे अब हम निकाल लेते हैं, एक separate glass में, nice and thick pineapple juice with the entire pulp, तो यह बहुत healthy है, because हम इसे चान नहीं रहे हैं, अब इस जार को हटा देते हैं, हम इस्तमाल करेंगे दूसरे जार में, जिसमें मैं डालने वाली हूँ, कीवी, इसमें डालते हैं थोड़ा सा crushed ice, and let's begin, wow, look at that color, isn't it beautiful, अब इसे निकाल लेते हैं, हम हमारे दूसरे ग्लास में, quantity same होनी चाहिए, अगर कम लगे, तो हम बाकी का भी कीवी ग्राइन कर लेंगे, but I think it's just perfect, okay, अब इसे हटा देते हैं, and let's use the third jar, अब तीसरे जार में आप डालिए, आपके कटिएवे strawberries, अब इसने आप टालिए, थोड़ा सा आइस, अब इसे भी हम ग्राइन कर लेते हैं, yummy, isn't it looking yummy already, nice red strawberries, इन्हें भी अब हम निकाल देंगे, हमारे तीसरे ग्लास में, मैंने तीन डिफरेंट जार्स यूज किया हैं, लेकिन आपके पास अगर टाइम हैं, तो आप एक ही जार को बार बार दो के यूज कर सकते हैं, let's take a nice tall glass, और अब इसमें सबसे पहले हम डालेंगे, pineapple juice, okay, अब इसमें हम डालेंगे, kiwi juice, पर इसे हम थोड़ा ध्यान से डालेंगे, बिकाज अगर हमने डारेकली पोर किया, तो वो नीचे जाके बैठ जाएगा, and we don't want that, so, इसे इस तरह से आप हलके से पोर कीजे, ताकि वो just pineapple juice के उपर जाके, settle हो जाए, थोड़ा सा टाइम लगता है इसे करने में, but trust me, जो final look होगा, वो बहुत ही appealing होगा, and पच्चे से देखके, बहुत excited हो जाएंगे, last, there, okay, अब बारी आती है, strawberry juice की, so again, we are gonna use another spoon, because otherwise colors फिर से mix हो जाएंगे, same तरीके से आप उसे कीवी जूस के उपर डालिये, ऐसा हम इसले कर रहे हैं, क्योंकि अगर हम पोर करेंगे, तो weight की वजे से वो बिलकुल नीचे चली जाएंगे, और सब colors mix हो जाएंगे, and we don't want that, right? because we are making triple flare, तो इसके ये तीन लेर्स हमें दिखने चाहिए, so ये अब तयार हो गया, अब लेते हैं थोड़े से mint leaves, और इस तरह से से लगाते हैं, and the triple flare is ready, देखें, हैना ये healthy और इतना attractive, इसके तीन लेर्स जैसे ही बच्चे देखेंगे, whether they like the fruit or not, trust me, इसे फटा फट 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 पी जाएंगे, तो चलिए देख लेते हैं इस recipe का quick recap, triple flare बनाने के लिए, 2 cup pineapples, 1 cup kiwi, 1 cup strawberries को roughly chop कर ले, अब roughly chop pineapple को grinder में grind करके, glass में निकाल ले, इसी तरह से roughly chopped kiwi और roughly chopped strawberries को अलग-अलग grind करके separate glasses में निकाल ले, फिर एक लंबे glass में base पर pineapple juice को pour कर ले, फिर एक चमच की help से धीरे-धीरे side से pineapple juice के ऊपर kiwi juice को डाल दे, फिर इसी तरह kiwi juice के ऊपर strawberry juice को डाल दे, अब mint leaf से decorate करके serve कर दे,